अचानक से कहा गायब हो गया खेसारी लाल यादव का सारा सोना जी हाँ ये बड़े ताजुब की बात है कि आज कल जहां भी आप खेसारी लाल यादव को देखेंगे जब वो शूट पर नहीं होते वो सोना नहीं पहने रहते हैं जी हाँ गोल्ड वो नहीं पहने रहते हैं अगर आपने ध्यान नहीं दिया हो तो अब ध्यान दीजेगा अब उनकी जितने भी अपेरेंस होती है जहां भी होती है फिर वो चाहे कोलकता वाला एवार्ट शो हो फिर वो चाहे इवरिधा आश्रम में जाना हो, फिर वो चाहे कहीं भी जाना हो या कहीं भी वो पबलिक अपेरेंच कर रहे हो जहाँ वो भर भर के सोना पहले पहना करते थे, पहीं अब वो मात्र एक गोल्ड की चैन पहनते हैं इसके पीछे वजह बताई जा रही है कि खेसारी लाल यादो पर पिछले दिनों यानि कुछ समय पहले अटेक हुआ था जो वो सोना पहनते हैं उसके लिए ही कुछ लोगों ने उन पर अटेक कर दिया था जिसे सुरक्षा के मद्दे नजर ध्यान में रखते हुए उन्हें सोना पहनने के लिए मना किया गया है आपको बता दे कि सोने के बहुत बड़े सौखीन है खेसारी लाल यादो जी हाँ गोल्ड उन्हें पहनना बहुत पसंद है और उन्हें अच्छा लगता है कि उनके करीबी उन्हें जब भी गिफ दे तो कुछ गोल्ड में दे उन्होंने एक बार एक इंट्रव्यू में कहा था कि जब उनके पास पैसे नहीं हुआ करते थे तब भी जब वो किसी को गोल्ड पैने देखा करते थे तो उनका भी मन हुआ करता था कि उनके पास भी कभी इतना सारा गोल्ड हो जब खेसारी लालियादो सक्षम हो गए तब खेसारी लालियादो ने एक एक कर अपने सारे शौक को पूरे किये और उसमें एक शौक गोल्ड पहनने का भी था लेकिन अब खेसारी की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए उन्हें गोल्ड पहनने से उनके करीबियों ने बना कर दिया है जिसके चलते खेसारी लालियादो मात्र एक गोल्ड का चैन और हाथ में एक ब्रेसलेट पहनते है सोने के प्रती दिवानगी को लेकर खेसारी लालियादो से जुड़ी एक बात आपको बता देते हैं खेसारी लालियादो के बड़े में एक बार उनके एक रिस्तेदार ने उन्हें कैब गिफ्ट की और उस कैब पे उसने खेसारी का नाम गोल्ड में ही गुदवाया था जी हाँ उन्हें गोल्ड से इतना लगाव है कि वो कैब भी गोल्ड की ही पहनना पसंद करते हैं वोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुन दूरी